हेलो एबिवन आज हम करने वाले हैं क्लाश चेप्टर 10 एक्साइज 10.2 सर्कल इससे एक्साइज 10.2 करने से पहले हम इसका इंट्रोडक्शन दिख रहेते हैं कि इस चेप्टर में मतलब कि थोड़ है क्या दोगो केज बन दे रखा है कि दिया इज नो टैंजेंट मतलब कि दे तो यह एक पॉइंट है वहां से कभी भी टैंजेंट जाती नहीं है कभी जाएगी ही नहीं क्योंकि टैंजेंट हमेशा on the surface होगे जाती है यह तो पता है यह तो केस बन दो थाओ क्या है कि दिया इज नो टैंजेंट पासिंग थू पॉइंट वह पॉइंट कहां पर है only one tangent passing through a point line on the circle मतलब कि case second के लिए यह वाला होनेगा कि एक point है जो की surface पर लाइगा रहा है line on the circle मतलब circle पर होता है circle तो वहां से हमें सब्सक्राइगे ईगलत बन जाएगी इसवाऩी यह second case है कि अगर circle पर एक point है तो वहां से सरफके एक टैंजेंट जाएगी यह यह case 2 था यह case 3 है ठीक है case 3 के लिए there are exactly two tangents देखिए पहले ही मैं लिखा है two t w कोना होता है two tangent to a circle यहाँ पर circle पर इसका मतलब है circle पर there are exactly two tangent to a circle through a point point कहाँ पर है outside the circle अगर circle point भार है तो यहाँ से इस point से circle पर दो क्या है tangent पर सकती है ठीक है वह case 3 आपको थ्योर में आने के लिए प्रूब करना पड़ीगा तो यह आपका बहुत कुल सेम सही है कि एक अगर point outside है तो दो tangent जाएगी point अगर cycle पर है एक tangent जाएगी अब point अगर अंदर है कोई tangent नहीं जाएगी यह यह दिखिए एक ठोड़ में कि length of tangent drawn from a external point दिखिए the length of a tangent drawn from a external point मतलब कि अगर एक circle है और यह दिखिए point है यहां से हमें क्या point क्या है external है और हमने क्या है एक circle पर tangent डाल दी ठीक है इमने पी डाल दीजे यह point है टेच करता है उसे q डाल दीजे यह और से r डाल दीजे to a circle r equal मतलब हमें एक given दे रखा है यह हमें के इस थोरम है यह थोरम को प्रूब करना है तो देखिए यह से प्रूब तो मैं कर लिए फिर लेस्ट में बना दूगा पर मैं आपको फिर प्रूब कर दिखाएता हूं कि गिवन में क्या है हमें दे रखा है इदर को यह radius है ठीक है तो यह pqr डाल दीजे और हम कह सकते है में गिवन में क्या है ओ एम एक क्वास्ट टू एम आर को यह बीच में होगे रेडियस ठीक है गिवन प्रूफ प्रूफ में क्या करना है दा लेंद ओफ टैंजेंट आर इक्वल मतलब की पी क्यू यह क्यू है आपको डीक क्यू इसमें तू लेटा तू पी-क्यू एकोइफ टू पी-कोइफ कॉइस टू पी-कू पी आर अब देखिये में TEThis लोग taste क तो जोब करने जा रहे हैं, इन ट्राइंगल PQM, ठीक है, और दीए, आपको बताए, कि ए ए फ्रम्तिर्स में कहा है, कि यह जब रेडियस किसी ट्राइंगल पो किरती है, एंगल रांट डिकर होता है, ठीक है, इन ट्राइंगल PQM, तो हम यह कह सकते हैं, कि PM2 equals 2, तो ए ट्रा प्रम, हम इसको कहा है, कॉंगने ट्राइंगल ट्राइंगल तर दिंगे, यह जोब कैसे है, QM equals 2MR, कोई यह रेडियस है, और रेडियस हमें सा किसी बिसाट होगी, अभी सा इक्कोल रहती है, ठीक है, अगल Q equals 2 एंगल R, कोई यह क्या है, 90 degree मतलब की, 90 degree डाल दिंगे इसमें और आपको PM equals to PM, common है, तो आपका करों कि क्या आपका यह ट्राइंगल रहती है, तो हम कह सकते हैं, ट्राइंगल P, Q, M, कोउगें ट्राइंगल, P, R, M, यह आपका R है, रह, तो हम कह सकते हैं, इस ट्राइंगल से, कि एंग पी क्यू एक कोस्टू पी आर भाई सीपी सीटी यह तो आपको नहीं दिखाता है बोलकुल आपको सिर्फ एग यह अगर आपकी पेपर हाती है तो आप इस तरह से प्रूब कर देना यह से आएगी बहुत कम इसको जो एक्जांप पाले मतलब कोस्टन पर है एक्साइ पॉइंट क्यू मतलब कि एक प्वेंट है क्यू आदा लेंट ऑफ टैंजेंट तूर इस टैंजेंट की लेंट अवग कितना होगा तो दिखिए बहुत सिंपर कोश्चन है आप देख रहा हूँगे जब भी इस से टैंजेंट पर एक लाइन आपको इन करेंगल ओ आर क्यू ओ और फॉर इकोई स्थू प्लस ओ आर स्कॉर यह क्या है जो इधर है तो यह क्या है और है यह एक्पेंडिस होगी बेस और प्रेंडिकुलर और यह 25 का स्कॉर हो एगा, यह QR 24 का स्कॉर पिलस, ओ आर का स्कॉर तिक है, अब यह 625 हो एगा, यह 576 हो एगा, यह स्कॉर रूट अपको याल करने पड़ेंगे, पिलस, ओ आर स्कॉर, जब इससे इसको मार्स करोगे, तो बहले अपको इतनी आगी दिखो, फार मेंज 6 करें तो 9 मचेंगे, और 11 मेंज 4, ठीक है, और OR स्कॉर, मतलब OR आपको बले आएगी, इसका रूट चड़ाएगा इससे, तो आपको 7 सेंटिमेटर आएगी, जो कि इसमें आपका A आप्शन राइट है, अब दगी कोस्सन नुए 2 है, इसमें कोस्सन जो है, वो फिगर आप्ट में ही है, इसमें काई एक पॉइंट है, तो आपको यह वाला एंगल बताना है, तो भहिया देखों, एंगल राने के लिए, पहले आप क्यास में तो एक लाइन कीची लेना मतलब आपको इस तरह से आपका एक एंगल बन जाएगा यह एंगल बन जीरो और यह आपका टैंजेंट हो जाएगी ठीक है इबने फार निकाल लिया अब दिखें पहले इसे निकाल लिए यह एक रेडियस है तो आप दिखोग में जीरो प्लस एक गौस टो रही प्लाइक सकते हैं लिए प्लाइटि जाए गाओ एक सेवंटी जाएगा आइक सेवंटी आइगा उट्ने लिए अब ही है मिल ऑथेजित को इंगल इक वानग की एंगल पी क्यू एंड पी इंगल P T Q, वो किस किक करोता है में साथ, वो आप याद रखोगे वो एंगल होता है कि अंगल O, P, Q मतलब की O, P, Q के कितने होता है? टू टैम्स होता है अग मालनों को मैं रख दू, टू एंगल नेम कर दू इसको मैं रख दराऊ, इंगल 1 कर दराऊं, इसे 2 मतलब जो अंगल 2 होगा वो 2 टैम्स अफ एंगल 1 होगा है यह एक theorem द्रीख कह बता रहा है कि इस वाले इंगल हुग वह बाता बन हुआ रहा है और फिन तो कर दें है कि दो एंगल थू नंहें कздर वह आपको कुछान हुग हगा थरोत्रिख ररीचंप निकालने के लिए फॉमें उस depends on your जो तुन सेंटर है यापके आपकी लिए ओ यह पॉंट है आगर राग कर लिए था इंक्लाइंट टूचेदर एट डिग्री तो मैं बताना है कि एंगल पी ओ ए पी ओ ए पी ओ ए मतलए यह आपको एंगल यह हाफ है वह कितना हुआ ठीक है है अब दीजिए किस्तास से करते है जैसे आपको मैं बताया था कि ट्राइंगल ओ एपी कॉमेंट किये थे हमने और ओ बी पी तो जो होता है तो उसको और आइंगल यह वाला इंगल एकको टो होगे यह आपको द्रका एकको थिए तो हम कह सकते हैं कि यह 40 अंगल होगा यह 40 एंगल होगा जब कोई रेडियस पढ़ती है टेंगेंट पर एंगल 90 होता है तो लगा दीजिए इन ट्राइंगल एंगल और एंगल k wealthy डिक हें रेटिधाय कोई रेखाया और एंगल किटना है 40 डिक देखरी 1 किटोए Nina to कि 90-40 वैल आपके आई 50 डिग्री आएगी एंगल पी ओए येस अब इससे पहले आपको एक कोशन खाया था जिसमें की एक एंगल दिराख्या था वह वन जीरो 10 का और आपको क्या है ये टेंजन दिराख्यी थी साइप गोर अंगल थी था फ्रेमे निकालने थी ये वैली निक O P T Q A QA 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 7 आपको एंगल डायकली 7 निकलाएगा जो एंगल कोस्टनमा 2 था वो दो तरफिस हो सकता है कि या तो से आप कॉडिटर फॉर्म से कर लीजिए या जो उस तरह लीजिए मैंने क्या एक सरकल बना लिया और में सब्सक्राइब बढ़िया नहीं है इसके लिए सौरी तो दिखी रायस में आते हैं को यह कुछ लगा रहा है अगर अगर हमें इसके विए डायमेटर बनाना है कि हमें डायमेटर में बना दिशका ए और बी एंड ढाल दिये इस इसको ड्रॉ कर लिया मैंने इसको एम एन के दिया कोई भी आप नेम ले सकते हैं तो हमें करना कि यह जो पी क्यू और एमन है वो क्या आपकी एंग पैरल लाइन से तो यह देखो पहले तो हम गिवन लेते हैं इसके लिए गिवन कह सकते हो आप कि एंगल यह सेंटर ओ माल ल कि निमिंग कर दीजिए तो को आयंगल इसको बन कर सकते हैं ओ ए ओ ए पी इंगल यह प्याइन हैं और यूइच कंनल ठोट इसको νाइच डिग दीजिए और लेतेजिक धोब ग्ंही्क ग्सक्रेन फोस्वाऊ है ब्लुश लिएं नगल और हैं मुश्लिएकसां देख पर जोस हमको प्रूफ करना है कि पी क्यू पैलल एम एन अब लिट्ग तूफ कर रहे हैं मतर्ड तूफ करने जा रहे हैं जानते भी तो है कि एंगल वन एक कोई टू है कोई बून अब हमकर है कि angle 3 equals to angle 90 degree angle 3 equals to angle 4 equals to 90 degree अब दोनों ही एक्कोल है आपसमें जो की 90 degree से हैं एंगल 3 एंगल 4 वह भी 90 degree से हैं ये equation 1, equation 2 हम कह सकते हैं from equation 1 and 2 तो हम कह सकते हैं angle 1 equals to angle 2, angle 3 equals to angle 4 ठीक है अब आप यहां देखिए कि angle 1 equals to angle 4 मैं इस बाइसे लिख रहा हूँ कि यह आपसमें एककोल इस बाइसे होंगे कोईकि सभी इकोला तो यह भी इकोला होंगे और यहां देखिए कि angle 1 क्या है angle 1 PAO और OBN PAO equals to OBN यह angle आपको क्या है alternate interior angle बना रहे हैं इंटिरियर मतलब कि alternate होते हैं जब भी कि दो राइस बीच alternate angle एककर हो तो हम कह सकते हैं so the lines are parallel बस आपका इसके concept रही है कि alternate angle प्रूब करना है प्रूब कर नहीं कुछ भी नहीं कि 9 degree angle है उनको प्रूब कर रख दीजिए हम कहते हैं angle 2 equals to angle 3 so lines are parallel lines are parallel यह था आपका इसमें question का answer yes अब दी question में 5 क्या है आपका इसमें प्रूब करना है कि length of a proof that perpendicular at a point of contact मतलब कि एक point of contact है वह क्या होता है कि एक circle पर जिसे point से tangent हो जाती है उससे point of contact करते हैं लीजे एक point of contact sorry यह आपके इस तरह से जाएगा ठीक है एक point O है from the two of circle passing through a center मतलब कि अगर वह point of circle है जो tangent है वह point of contact से गुजग जारी है तो आपको दाना है कि वह आपका एक क्या है center है कि प्रूब data perpendicular at a point of contact perpendicular at a point of contact to a tangent to a circle passing through a center मतलब कि जो क्या हो center से pass हो रही है तो लीजे से प्रूब करते हैं तो यह अब दिखिए हमने मादा कि दो को कि जो point है यह इसे a भी डाल दीजे एक tangent है दूसरा कर लीजे इसी center से आपको क्या करना है एक लाइन क्या है ड्रो करना है पी क्यों एमन डाल दीए पी क्यों डाल दीए पी और क्यू से आप सोचिए कि यह अब अब यहाँ c आ दीजे जो c और o है c और o radius है r a d i us और यह तो आपको दिख रही है कि जो center o है और c radius है हम बानते हैं कि जो radius है वो c o और ना होके c o' हो जाती है मतलब कि नई radius हम अजंशन कर रहे हैं कि new radius क्या होगी या point radius क्या है कि c o' इस फाइनल रेडियस है हमने ऐसा समझ जाए कि उस साइज उपर से देख रहे हैं फाइनल रेडियस है तो अब आप देखेंगे हमने और हमने क्या माला है कि p p q पैलल किसके है a b k ठीक है हमने क्या है यह construction किया है यह फिसके कि P k पैलल अलाह भी के अभ आप देखो एक तो में अन कर देराऊ यहwydd में इसको ठीक है आप दिकशन आई हांठीक है और यह सब्सक्या को थो रहेगा तो एंगल 1 एक्कोश टू एंगल 2 एंगल B C O एंगल क्या है B C O एंगल क्या है B C O एक्कोश टू एंगल O O-C वह कितने को हो जाएंगे आप पही 90-degree को हो जाएंगे अप फच्राओं को 90-degree क्यों होगे देखो जब कोई मालो हमने इस तरह से यहाँ रेडियस आली जब हमने O C देडियर जाली जो एंगल 90-degree हो जाएंगल क्योंकि नियू रेडियस नीटर बाने थी C O अब जब कोई रेडियस टैंजिन पर टलती हो 90-degree हो जाती है तो एंगल B C O मतलब एंगल पर 90-degree हो गया अब हमने बताया कि अब देखिए यह एंगल 1 क्या आपको पूर आए ठी है यह ऐसा नहीं कि एतना है तो टैंजिन किसी पॉइंट में जब जाएगी यह इस तरह से जाएगी तो एक टैंजिन ऐसे हो जाएगी तो एंगल पूरा आएगा ज्यादा बोली डिफेंस आएगा पूरा एंगल यह यह 2 है और 3 है अब देखिए अंगल 1 एक कोईश्ट्व एंगल प्लस एंगल 3 वह आपको वरिटि देगा अब यहां देखो एंगल 1 और आएंगल 3 क्यों देगा ओं को इंटेर नहीं रहे है आपको पता है को इंटेर कैसे हुए अगल दिखिए एअ बी लाइन परी आप सब्सक्राइब तो इस वैसे कोई भी जब लाइन जाती है तो यह एंगल और इसका सम इतना होता है वो 90 डिग्री होता है देखिए एंगल मैंने 3 इसको मालना है 3 इसको माल दीजे तो एंगल 1 और 3 180 हो गया और यहां दे रखा है कि एंगल 1 इकोस्तों तो एंगल 3 और 9 डिग् एंगल सो आवर अजंप्शन वोज रॉंग वोज रॉंग वोज रॉंग ओडैस वोज ओडैस विल नौट बी कंचीडर एज रेडियस वोज सकता कि क्या कर रहे है या अजंचन कर रहे है कि o c o to fe हमने इसको रिडिस माला था और जब बी इस पर रिडिस पर ही तो 90 degree एंगल होगा पर हमने देखा य। यदि बना रहे है और फे बता है कि एंगल वन और फ्री अब 90 गर्ड़ी होता है मतलब कि 1 और 3 का कोईंट्रिया से एंगल 180 होता है को गवरेटी कर बढ़ेगा जब एंगल 1 वी 90 का होगा एंगल 3 वी 90 होगा तो बहिया ऐसा होए नहीं सकता कि किसी एंगल में 2 किसी भी ट्राइंगल में या कुछी एंगल में 2 नदीगर आ जाए अगर 2 नदीगर आ ही आ भी जाएंगे तो यह उससे क्या आपका रेडियस की वह रही हो पाई पहचाल तो हम कहते ही जो हमने अजम सेंगल किया तब ही ओडेस क्या है सी ओडेस रेडियस है